बोलिय स्री क्रिष्ण कनै आलाल की जै स्री गानेशाय नमह स्री शारश्वत्याई नमह स्री गुरुभ्यो नमह स्री भागवत भगवान ती जै आम नमह पगवते वाशुदे वाय द्रश्टी ने भगवत में बनावशो तो द्रश्टी ज्याज यसे त्या भगवान देखाशे गोपी ने द्रश्टी परमात्मा मा जती क्रिष्ण मथूरामा बिराजता हता त्यारे गोपी नो क्रिष्ण मथूरामा ज़ देखाएचे उद्धाव ने कहेचे के कने यो अहीं जचे कारण गोपी ने बदु क्रिष्ण मय देखाएचे कुण्जन श्याम यमना श्याम गगन श्याम घन श्याम शिवनो कंठ श्याम बदेज श्याम अरग जचे हवे कश्यपनो अर्थ जुओ ते सब्दन उल्टावशो तो थसे पश्यक उप निशदमा कनो अर्थ करयो छे इश्वर कव एटले इश्वर अने श्याप एटले जोऊ श्यार्वमा एक इश्वर ने जुए ते कश्यप कश्यपनी व्रती ब्रह्माकार बनी त्यारे भगवाने प्रगठ थाऊं पड़िओ गरहस्थास्रम भक्तीमा बादक नथी पन साधक छे बादक छे गरुहा शक्ती गरहस्थास्रम कामा शक्ती द्रव्य शक्ती विशया शक्ती आँ बद्धुज बादक छे संसार ना विशयो मा साच्यु शुख होए तो बद्धु छोड़ी ने मनुष्यने निंद्रानी शामाटे जरूर लागे विशयो नो त्याग करी मनुष्यने निंद्रानी इच्छा थाए छे ते जी बतावे छे के विशयो मा शुख न थी जेम अननुशेवन रोज करो छो तेम वारमवार सत्संग नुशेवन कर पण कर जो सत्संग ना सेवन नी आ जीवने बव जरूर छे सरेर माटे अन्न छे तेम आत्मा माटे सत्संग छे प्रभू कहे छे के हुँ अंतर्यामि रुपे शावना रदय मा बिराजू छो तो एमा दोश कोनौ। पासे लाखनो हिरो होए, पड़तेनी खबरना होए, तो दोश कोनौ। आ दुख अग्ण्यान नूँछे। ब्रम्माकार व्रतिथी अग्ण्याननू तेमज दुखनू निवारण थसे। अंदरनू निराकरण अने बाहरनू शाकार श्वरूप एकत्र थसे, त्यारे वामंजी भगवान प्रगट थसे। अधिती ए पयोव्रत कर्यू छे, रात्रे अधितीने शोपनवा चत्रभुज नारायन ना दर्षन थया जे। भगवाने कईू मारा चत्रभुज श्वरूप न निहाडो, अने मारा चत्रभुज श्वरूप नू सतत ध्यान तमारा पतिना सरिर्मा करशो, तो तमारे त्यां पुत्र रुपे आविश। एक श्वरूप नू वारमवार चिन्तन करे, एटले ते अधिकार नू श्वरूप मनवा ठसी जायेचे, अधिती अने कश्यप नारायन नू ध्यान करेचे, अधिती अने कश्यप नी व्रत्ती नारायन मै बनी गईचे, त्यारे एमने त्या नारायन पधार्याचे, भादर वाशुद बालस मध्याहन काडे माता अधिकी सन्मुक वानम वामन भगवान प्रगट थयाची बोल्ये वामन भगवान कीजे कश्यप दोरता दोरता वामन भगवान ना दर्शन करवा आवया मता पिताने भान कराववा भगवाने चतुर भुज श्वरूप आपयोचे रदयमा आनंद समातो नथी चत्र भुज नारायन नुश्वरूप अध्रश्य थयू एकले सात वर्शना बटुक वामन श्वरूपे प्रगट थयाचे सुन्दर लंगोटी पेरी चे दीव्य तेज चे ब्रह्मादिक देवोए कस्यपने धन्यवादापयो के तमारो ग्रहस्थास्रम सफड थयोचे आजे तमे जगतना पिता बन्या चो वामन जी ये बाड लिला करी न थी कारण के प्रगट थया त्यारे सात वर्षना आता सात वर्षना बटुक वामन जी ने जनोयापवानो निरणे थयोचे ब्रामन ने जनोयापवामा आवेचे त्यारे तेनो ब्रह्म सबंद थायेचे जनोयनो मंत्र पिता पुत्र ने कहेचे आज थी तु मारो नई, आज थी तु इश्वर नो थयोचे ते दीउसे माता साथे भोजन करावा मा आवेचे जनोई आपे आपँछी माभाप पन बदलाएचे पिता थायेचे शुरे नरायेट और है माता बने गायत्री माता जनोई ए वेदोय आपेली चपरास पहरी जीव कहेचे क्या वेवु नारायननों सेवक छो सास्त्रोक्त संसकार करवाथी जीवनी सुद्धी थायेचे अने तेना निस्कुरुष्ट भावोनी उन्नती थायेचे पन आजे एक संसकारनी परंपरा नस्ट थायेचे तेथी सयमने सदाचार नस्ट थायेचे जनोई आथे बनाव विजुई सुतरने चन्नू वखत लपेटू पड़ेचे वेदोमा कर्म अने उपास्नाना मंत्रो चन्नू अजार चे तेथी भणवानों अधिकार तेथी मडेचे वेदना मंत्र एक लाग छे पन चार जार मंत्रो सन्यासी माटे चे बाकिना चन्नू हजार कर्मो अने उपास्नाना मंत्रो चे जनोई बनावनार ब्रह्मा अने त्रिगुणातित करनार भगवान विश्णू चे जनोई ने गाठ आपनार सिवुजी अने अभिमंत्रित करनार गायत्र देवी चे एक एक धागा मां एक एक देवोनी प्रतिष्ठा करवा मां आवे चे तेथी तेने लोडानो स्पर्ष न करावो जनोई नो हेतु चावी लटकावा माटे नथी वामन जी महराजने जनोई आपको आमा आवे चे अधिती ये लंगोटी आपी छे धर्ति माताए आसन आपियों छे ब्रह्मा जी एक कमंडर आपियों छे स्वरश्वति माताए जप मारा आने कूबेर जीए कूबेरे भिख्षा पात्र आपियों प्रातह संध्या थी रात्रिनु पाप नस्ट थायेचे माटे प्रातह काड़नी संध्यानों खास उप्योग कर जो मद्याहननी संध्या अन जड़नों दोस्त दुर करेचे त्रिकार संध्यामा सूर्यनों जब करतां करतां जगदंबा गायत्रिनु ध्यान करवानू संध्यामा गायत्री माताने आवाहन करवानु होईचे एमा तम्ये मारा रदैमा पधारो मारू रक्षन करो संध्यामा अग मर्षन करवानु होईचे द्यान करवानु होईचे उत्तम संध्या आकासमा नक्षत्र होई त्यारे करवामा आवेतेचे नक्षत्र देखातु नहोई औने शुर्य नारायन बाहर ना आव्या होई त्यारे संध्या करे तो ते मद्यम संध्या शूर्यो दैपची मिर्थे अधं संध्या की दीचे ब्रहस्पती वामंदी महराज ने उपदेशापे चे के आज थी मदुकरी मागवानी मदु करिना अन्नमा मदूरता चे ते पछी ब्रह्मचारीना धर्मो संबडाव्या चे ब्रह्मचार्यास्रम नस्ट थयो त्यार्थी देशनी दूर्द साथ जे ब्रह्मचार्यास्रमनी परंपरा नस्ट थय गई चे त्यार्थी देशनी दूर्द साथ जे ब्रह्मचारीना प लाकडानी श्तरीने के डिंगलीने पण परसकरवो नहीं एवी आग्ननाचे श्तरीनी केश के मुख तरफजोवानी मनाई चे आमा स्तरीनी निंदा न थी स्तरीये पण सामु तेज प्रमाने वर्तन करवार मुँछे एकले एमा निंदा मानसना मननी चंचड़ता नीच परश्त्रीने मातागणवी लक्षमन जी ये चवद वर्षु दीवनमा सिताजीना चरणों सिवाय बिजु काईज जोईँ न तेथी जारे रामचंद्र जी सिताजीना दागीना बतावी लक्षमन जीने पूछेचे क्या द तो न थी फट्ट पगना जाजर ने ओडखूचे कारण के पाए पड़ती वक्ते पाए वंदन करती वक्ते निथ्यते मारा जोवाम आओता हता आनु नाम छे ब्रमचर्यास्रम ब्रमचर्यपालन व्यास भग्वान भाग्वत निरचना करता हता त्यारे श्लोकों रची पो वाद्ता जैमीनिना वाच्वामा आस्टलोक आवे तेमा यू लखेलू हतु। इंद्रियो एकली बड़वान छे के बलबला विद्वानों ने ते चड़ावे जैमीनिन थायू के आस्टलोक लखवामा व्यास्ट जीनी भूल थायू छे। इंद्रियो विद्वानों ने चड़ावे छे ने बदले चड़ावी शक्ती नथी एम लखुँ जुई। तेमने व्यास्ट जीने वाद करी त्यारे व्यास्ट जीये कहियू के जे लखेलूँ छे तेज बराबर शे। एक डिवस एव बन्यू के जैमीनी ये संध्या समय एक योत्तिने जाण निचे वर्षाद मा बिंजाती उबेली जोई। मारा जेवा तपस्वी ज्ञानीनो भरोसो नही करो तो पछी कोनों करशो। जैमीनी ते रुषी ने ते स्त्री ने आश्त्रम नी अंदर लावयाँ च्याश्च्यारे जैमीनी ये पूझे। तमार उलगन धरलूँ छे के कें स्त्रिये ना पाड़ी लाग जोई जैमीनी रुशिये तेने परणवानी दरखास्त मुटी यो तिये कहिं मारा पिताये प्रतिग्णा करी छे प्रतिग्णा लिजी छे के जे कोई पुरुषमारो घोडो बनी तेना उपरमने सवार करी और अंबाजी माताना दर्शन करवा लई जाए तेनी साथे जूपर ने वड़ी में मारा बापुजी ने वच्चन पणा पेलूँ छे के जमाही नू मोडू काडू करी ने मारे एमनी पासे लई जेवा जाई मीनी ये विक्यारियों जे भले मोडू काडू थाए भले गोडो बनूँओ पड़े बद्दू तिया थवा चत्ताँ जो आस्तरी मडती यो तो सुखो तूँचे जाई मीनी ये मोडू काडू करियों और गोडो करवा तयार थयाज पहली योती ये ना उपर सवार थई आ प्रमाने वरगोडो अंबाजी ना मंदीर आव्यों मंदीर ना ओटले व्यास्ती बेठा आता तेमने आज द्रस्य जोई ने पूच्यों जाई मीनी आवे आमारो स्लोक खरो के होटो अने तरत जाई मीनी बाणमा आव्याचे ते बोल्या तमारो स्लोक खरोचे तेची तो भर्तु अरिये पन कहियों छे पवन पाणी अने पांगडा उपर जीवनारा विश्वामित्र पराशर जेवा मोटा-मोटा रुशियो पन स्त्रीनु मोज जोताज मोह पाम्याज तो पछिया मिश्टान आरुगनारनु गजूशो अ तामसी खोरा खानारनु गजूशो एजो इंद्रिय निग्रह एज लोको जो इंद्रिय निग्रह करी सके तो पहाड शमुद्रमा तरेचेम समझूँ ब्रम्त्यर्य पाडवू एज दुर्वण मानसोनु काम नथी श्रीक्रिष्णने दुर्वणता गम्ति नथी हरीनो मारग छे सूरानो नहीं कायरनु काम जोने स्रुती पन कहे छे दुर्वण मानसो आत्माने पामिशक्ता नथी माटे बडवान बनो, सयमी बनो, मन रुपी आथीने सतकर्म रुपी अंकुष्ठी वश करो त्यार पची वामंजी भिक्षा लेवाजाये चे ओम भगवती भिक्षा देही गुरुजी आग्णया करी के नर्मदा किनारे बली राजा अस्वोमे गियग्य करेचे त्याजा ते भिक्षा आपचे वामंजी महराजे त्याप प्रयाण करियो चे पगमा पावडी चे, आथमा कमंडड़ चे, केवड लंगोटी पेरी चे बिजा आथमा चक्त्र अने दंड चे कमण उपर मुंजनी मेखलाच अने गडामा यग्यो पवित दारण करियो चे बगलमा मुरुग चर्म अने सिर्पर जटाच मुख उपर ब्रह्म तेजी चे जो ताज वामंजी ने रस्तामा सव वंधन करेच आको आको माथू नमे तो मान्जो क्या कोई इश्वर्णों चे वामंजी महराज नर्मदार किनारे यग्यमंडप पासे आव्या चे मोटा मोटा रुष्यो विचार करेचे क्या आवो ब्रह्म तेजश्वी आज सुधी जोयो लग्षे खरे खर केटलो भाग्य साडी कुमार चे संक्राचारे भाग्य साडी कोने कयो चे ते जानों चे संक्राचारे कहे चे के कवपिन धारी जे खरो भाग्य साडी चे पैशा वाडो नई, स्रिमंत नई, संपती वाडो नई, दर्दागीना वाडो नई, ग्णानी नई, पर जे कवपिन धारी छे, जे जितेंद्रिय छे, तेज खरो भाग्य साडी छे वामन जी ये यज्य मंडप मा प्रवेश कर्यों, के यज्यना प्रधान आचार्य, शुक्राचार्य जी उठीन उभाथया चे ब्रामनोंने ब्रह्म तेजिती मान मडेचे, क्षत्रियोंने बढ़ती मान मडेचे, वैश्योंने पैशाथी मान मडेचे, शुद्रोंने वैथी मान मडेचे चारे वरणोंनी दिवाडी पनलग लग छे, बडेव ए ब्रामननी दिवाडी छे, क्षत्रियनी दिवाडी ए विजियादस्मी छे, वैश्योंनी दिवाडी लक्षमी पूजन और शुद्रोंनी दिवाडी लोडी गणाये छे. शुक्रा चारे जी ये ब्रह्म चारी नुँ श्वागत कर्यों छे पदारो पदारो ब्रामनो उठी ने उबात आये छे वंदन करे छे बली राजाये वामन जी ने सिहासन उपर पदरावया छे राणी कहे पूजानी कईयारी करो बली राजानी राणी नुँ नाम विंद्यावली छे तेनी पूत्री नुँ नाम रत्न माला नमनमा संकल्प थयो कि आ छोक्राने जे माधवरावती हसे तेने केवू शुख थतु हसे आम बटुक वामन भगवाननु रूप जोई पहला वात्सल्य बाव थयो पन पाचड़ थी जारे बटुक जीनु पराक्रम जोईू त्यारे तेने मारवानो भाव थयो आप बन्ने भाव वाडी ते बिजा जन्ममा पूत्र ना थाये छे बन राजाराणिये वामन जीनी चरणनी सेवा करी छे वामन जी बली राजाना वखान करया छे तमारा दादा प्रहलाद महान भागवत भक्त अता एवा भक्त आज सुधी कोई ठया नथी अने ठवाना नथी प्रहलात जिनो प्रेम एहेवो हतो के प्रमात्माए थम्भमाथी प्रगट्थवू करिए तमार आपिता विरोचन येवो कोई उदार थयो नथी अने थवानो नथी अरे इंदर पन तेनी पासे ब्रामन बनीने आवेवो अने कयो के मने मारू थोड़ू आयुषे बाकिवीशे ब्रामनी विद्वा छसे मने आयुषे नुदान करो आवेला ब्रामने न ना पाड़ू ए ठीक नहीं एम समझी विरोचन राजाए पोताना आयुशनु दान इंद्रने करियो अतू आवा दान्विर तमारा पिता आता वड़ी वामन जी आगर चलावू ए राजा तमारा प्रपितामा इरने कशिपू जेवी तमारामा शक्तीच दादा प्रहलाद जीना जेवी तमारी अंदर भक्तिच अने पिता विरोचन नना जेवी तमारी अंदर उदारता चे तमारामा ए त्रणे गुणों छे राजा तुँ धन्य चे, बली राजा खुश-खुश थाई गयो, तेने कयों मागो आप ये माग सो ते आपिस, आम राजा वचन थी बंधाई गयो, पछी वामंजी बोल्या ये राजन लोबी ब्रामन नथी, एकले लाम्बू माज तो नथी, मारा पग त्रण भूमी लेवा आवयो चे, तेटली भूमी तो मने आप, बली राजा विचारे चे, आ बाळक चे, मागता आवड तु नथी, माराज बन्या चे, पड़ गण्या नथी, तेमने कयों माराज, त्रण पगला भूमी नहीं, त्रण गामदान मा आप, आखुश जगत जा आपूचु, तेने बिजा कोई पासे दान लेवा जवानु रहतु नथी, मारी पासे दान लिदा पची, तमे बिजा कोई पासे दान लेवा जाओ, तेमा उमारू अपमान सम्झूच, तमे संतोषी ब्रामन चो, पड़ आ त्रण पगला पृत्रियनु दान आपता, मने बह प्रामन लोब करे ने संग्रह करे तो पाप ना भागीदार बने चे। प्रामन लोब करे ना भागीदार बने चे। विखारी विख मागो आउतो न थी पर ते उपदेश आपको आवेशे। के जो भाई गया जनम मां में कोई न दान आप्यों नहीं ने त्यारे मारी आज दसा थे हीशे। तमे पन नहीं का याप सोने तो तमारी पन माराजे विदसा थे। माटे चेती जाओ। मानस ने घर नी ममता एटली बदी छे के ते घर ने ओटले बेठेलाने पन केटली को आरतो उठारी मुक्या छे। के उठो आईची, आ ओटलो मारोच। मुर्खो कहेचे के ओटलो मारोच। जाने ओटलो पन मरती वेडाए साथली जवानू हसे ने। मनुष्य संसार मां मारू तारू जो मुक्या दे तो जगत मां मिलकत मांते कुई मारा मारी थाय ज नहीं। वामन जी कहेचे के मने आजे एक ग्रहस्ते ओटला परप्थी उठाडी मुक्यों। एटले मने थायों के मारी पासे थोड़ी मारी पोतानी जग्या होवी जोई। एटला सारू मागवा माटे आगयो छे। संध्या जायत्त्री माटे मारे जमिन जोई जोई छे। ते माटे मारा त्रण पग्लाथी मपाये टली प्रुथी नुदान कर। बली राजाने बहु आनंद थयों छे। आवो पवित्र ब्रामन मारी जमिन उपर बेशी ब्रह्म संध्या करशे। तो मारू किटलु बदु कल्यान थसे। केवो त्यागी ब्रामन छे। हुँ तो मारू सर्वस्व आकवात यारचूं पड़ लेत आज नथी। तेने कईूं आजे तो हुँ तो मारा कैवा प्रमाने त्रण प्रुथी नुदान करीश। पण भविश्यमा आपने जारे कोई वस्तुनी जरूर पड़े तो सिद्धा मारी पासे आओज। मने सेवानो लाभ मरसे। बली राजा दाननों संकल्प करवात यार थयाचे। यज्यमंडप मा सुक्रा त्यारेजी बेठाला आता। एवामनना सब्दो पर्थी यहमने वेम पड़े होतु के। तेथी यहमने कईू राजा दान आपजे पुण विवेक थी आपजे। आ बाड़कना त्रण पगला छे केवाँ छे ते तु जान तोन थी पड़ू जानूश। आ सामड़ी बली राजा विचार मा पड़ी गया। ते पूछे चे त्यारे दान ना आपजे। शुक्रा चारीजी कहे चे दान्यू केम ना कई चे। पन तारा पगथी मापीने पुरुथ्विया पनी। मने आ वात्तु जेतली सरण समझे चे ने तेतली सरण लाजती नथी। देवोनू काम करवा आज विश्णू आमन बनी ने आव्या चे। आउँ मने लागे चे। ते आरे केतली गुरु देवने चिंता चे शिष्याने। अने एटला माटे गुरु मही माँ बतावे होचे। थोड़ा ध्यान लगा। थोड़ा ध्यान लगा। गुरु वर धोडे धोडे आएंगे। थोड़ा ध्यान लगा। थोड़ा ध्यान लगा। गुरु वर धोडे धोडे आएंगे। तुझे गले से लगाएंगे जोड़ा ज्यान लगा, जोड़ा ज्यान लगा गुर्वर दोडे दोडे आएंगे जोड़ा ज्यान लगा मन की अखिया खोड़, अखिया मन की खोड़, तुझे दर्शन उकराएंगे थोड़ा ध्यान लगा, थोड़ा ध्यान लगा, गुरुवर दोडे दोडे आएंगे, थोड़ा ध्यान लगा. तुरु महान चे, हर पल, हर थड़, ये शिश्यनु ध्यान राखे, बली ने समझावे चे, के बली, आ सामान ने भ्रामण नती, तु दाननी ना न पार, पन तारा पक्तीम पुरुत्वी मागे ने आपने, और ये आवाद्तों जेत्वी सरण समझे चे, येत्वी सरण नती ल का म करवा, आजे विश्यनु वामन बनी आवियारे, विश्यनु वामन बनी आवियारे आव्याँ छे बलीना द्वार मारवाला विश्णू वामन बनी आवियारे वालो वामन बनी आवियारे विश्णू वामन बनी आवियाँ छे मने उलागे छे त्यार बली राजा कहे छे के भाई उन तो दाननो संकल्पन करी चुक्यो छे एकले अवे वामन ने जे मादबू होयते मागे ने त्रण पगलामा जे लेवू होयते ले उन वचना पी चुक्यो छे रगुकू लरीत सदाच लियाई प्रान जाय अर वचन न जाय शुक्राचारेजी समझावेचे के एवू दान न करूँ जेनाथी तू दरिद्र बनी जाए औन तारा बहिरी चोक्रा रह खड़ी पड़े शुक्राचारेजीनी सला बली राजा आय नतो स्विकारी नतो गणकारी पण आपना कडियुग ना धनमाली कोई स्विकारीली दिलागेचे। कडियुग ना छोक्रा माता पितानी सेवा करता नथी मात्र पैसानी जिसेवा करेचे। पास जो जो एक डोसो मांदो पड़िय। मरन नजीक आवेलू जानी तेने पोतानू सर्वस्व त्रने छोक्रावने वेची दिदूछे। पन बन्यो एमू के मरवाने बदले डोसो हाजो थेगे। परन्तु अवे गर्मा बदायने दुदकारवा लाग्या आछे। छोक्रा कई आपे नहीं डोसाने बउद दुख थेए। दोसो एकना जुना मित्र पासे गयोचे, मित्रनी सलाली जीचे। त्यारे मित्रे एक पेटी भरी, एक पेटी पथरो थी भरी, अने तालू मारी ने डोसाने मूक लावीचे। दोसाई गरना मार्शो ने कयोँ, आ पेटी मा मारी थोड़ी मूडी छे, त्या लहीनु अरिद्वार जाऊंचु, त्या साधू संतोने जमारी तिर्थ मा स्नान करी छे। वजणदार पेटी जोई बदा मानवा लागया, आ डोसाई अजे एनी पासे घणु राशो लागया। एकला अवे बदाज पूत्रो आगरह करवाला गया, बापा मारी साथे रेजो, बापा मारी साथे रेजो, तमें तिर से यात्रा एकला करो, ते अमने सोबेने, दुनिया आमने सुके जे, दुनिया केविश्वार थी छे, पो ते खोटू करे छे, एनू एने दुख नथी, पण खोटू देखाये छे, एनू एने दुख छे, बस पछी तो सुकेवू, आ डोशानी सेवाचाकरी पण थवा लागी, मान पण मडवा लागीू, पण डोशाय मरता लगी पेटी नी चावी, कोई ने या पीटी, अने एम करता करता, छोक्राओ अने पुत्रवदुओनी चाकरी भोगवतो, भोगवतो, आ डोशो एक दिवस मरी गयोचे, छोक्राओ दाम दुम्ठी एनी उत्तर क्रिया करीचे, अने पछी, बद्दुज पती गया, पछी, पेटी खोलवानू विचारेचे, विचार कर जो, आत, स्वार्थ, बारे माना दिवस्ये तारा, लाडव पच्अरी बैस आखवासे, त्रेपांच वरश्मातने, भुली जवासे, वा तो विश्यराई जाए, रोजतारी आवर दा, पोची थार, मान माशो मलकार जो, रोजितारी आवरता ओटी थाए मानस ने वागे वो शुख तरफ जैई रहोचू वो शांती तरफ जैई रहोचू ना माप तुख तरफ नखी जातो तो शांती तरफ नखी जातो दिन प्रती दिन तुम उत तरफ जैई रहोचू अड़ माते शद गुरु कहे शद जुरू कहे तमें चेतिन चाल जो भागवद भाजन मा कायम रेजो पाणी पेला बाँदी ने जुपार रोजतारी आवर्दा उची जार पाणी पेला बाँदी ने जुपार रोजतारी आवर्दा उची जार मन माशुमल कायर रोजतारी आवर्दा उची जार नित्रन सलाः प्रमाज दोशो शुख भोगवी आंते मृत्यू पामे ओछे चुक्रा ओए दाम दुमधे नी उतर क्रिया करी आणे पछी बधाय होशे होशे पेती खुलवानू भिचार करे बधाय पेती लईयावी आवे आछे पेती में उगारी छे तो एकला पथरो निकलिया छे चुक्रा ओना दुशकरमोज जाने पथरा बनी अने ये निसा में आवे आवे आछे बधाय कपार फुट्यू जगत आवू श्वार थी छे शुक्रा चारे बली राजा ने कहे छे फरी खी कहुंचू चे गुरु छे ने साए गुरु नी चिंता छे मारा बली नुँ बधु चालियू जेसे शुक्रा चारे जी बली राजा ने फरी पाचा कहे चे बाई फरी की काउंचु चे तारा त्रण पगठी मापी जमीन आप जे एना पगठी माप तो नहीं पन बली राजा कहेचे मेना त्रण पग जेटली जमीन आपवा संकल्प करेऊचे हवे ना पाड़ू तो असत्य बोलवानू पाप लाए शुक्राचारी जी कहेचे असत्य बोलू एधर्म छे एवुँ हूँ नथी कहेतो पन आवा विपत्तिना समाए असत्य बोलू तो तेक सम्य चे सत्य बोलवा थी कोई जीवनी इंसाथती नथी सत्य बोलवा थी कोई जीवनी इंसाथती होय ने तो असत्य बोलू पन एक सम्य गणास एक कोई नुक्सान करता नहीं गणा तेवी रिते गाय ब्रामन ना रक्षण माटे असति बोलू पड़े तो तेक सम्य चे माटे हे राजा तमारा प्राण माथे संकट चे तमारा माथे प्राण संकट चे माटे वतन भंग नीबिक नराखो चेती जा पन बली राजा कहे चे गुरुजी उन लाचार छो माराथिये नहीं बने वुँ वैश्ण हो चो उमानतो हतो क्या कोई साधार और भ्रामन नो छोकरो चे परन्त ववे जारेतम में कहो चो के परमात्मा साक्सात मारी पासे मागवा आवे आचे तो मारा नारायन में वुँ सर्वस्व अर्पन करीश्ट पड़ मारा वचन नो भंग नहीं क करो मारी पासे विश्णु भगवान चाहीने दानलेवा आवे ते ना थी वदार रूड मारा माते सूम होई सके उम बहु भाग्य साड़ी चे आना थी तो जगितमा मारी प्रतिष्ठावत से आपेर मने सिख्वियों चे क्या आलोक मां अने परलोक मां सुखी थमू होई तो दननो परमार्थे परार्थे दननो सदुप्योग करो पईसानो सदुप्योग न थाये तो मरता शुदिपन सांती मड़ती न थी अने वुतो प्रहलाद जिनावन्षणु चो वइस्णव चो अमे वइस्णवो ठाकोर जिने सर्वस्वनू अर्पण करिए ची आजे मारा सर् पड़े जवू पड़े तो मनी कोई बीक न थी ऐ चिन्ता भगवान नहां थे चे ज़े कारण के भगवाननों थया पछी मारे नरक मा जवू पड़े तो भार भगवाननेमा थे चे बली राजा महा कपश्विय हे तो महान ज्ञानि हे तो बक्त दाननु रहस्य ते खुब शार प्रश्ण थावो माने ने आ कर्मने काहीं लेवा देवालो थे आम बदू फड स्रिक्रिष्णार पन करावो चो तो स्रिक्रिष्ण मारी पासे आजी मागवा आव्याचे तो हुँ क्यम ना पाड़ो मारा भगवान ने उँँ सर्वश्वार पन करीच पठी बली राजाना केवा थी वामन जी दाननों संकल्प करावेचे कहेचे के जारी मां जारी मां थी आथमा जड़ पदरावो शुक्राचारे जी पाचु सहन थनु नई संकल्पनु जड जारी मां थी बाहर ना आवे एतला माटे शुक्राचारे जी सुक्ष्म रूप दरी करी रुद सुक्ष्म रूप दरी औने नाडचामा बराईने बेठाचे वामन जी समझी गया के शुक्राचारे जारी मा बेठाचे यह मने दर्भनी सडीलाई जारीना नाडचामा नाखी छे तेजी शुक्राचारे जीनी एक आँख फुटी गई छे भगवान कुरुपा करे छे त्यारे आँख फोडे छे परमात्माए बोध हाप्यों के मारा दर्शन कर्या पछी पन एक आँखे जगतनेत में निहार जो एकज इस्वर सर्वमा रहेलो छे तेम जुएते सम्ताच बे आँख्थी जुएते विशम्ताच माटे एक आँख्थी सर्वने जुओ कोईना माटे कईपन कपट न करो भवामन जीए बे आँख नथी फोड़ी एक आँख फोड़ी छे एटले के देखवानी एन तरकापी छे एनू स्वातंत्रे स्विकार्यों छे ने विशम्ता माटे सजा करी छे भगवान पोते मागवा आब्याचे तेम छता सुकराचारे जिना मन माथी द्वाईत भाव जेतो न थे आ मारो यजमान और आ मागणार एवो एणक द्वाईत भाव राख्यों छे भगवान कहे छे जगत माँ एक आँख्थी जुओ आ मारो और आपार को आवी द्रश्टी क्यारे न राखो आ सर्व भगवान ना अंस शरुपों छे एम मारो एक आँख्थी जुए एस सम्ता और बे आँख्थी जुए एज विशम्ता छे एक आँख्थी द्रश्टी एकने सम् द्रश्टी गिता जीमा पड़ कयू छे के सर्वमा सम्तार आख्थी तेनुज नाम योग छे बधामा एकज तत्तों ने जुओ एज योग छे शुक्राचारे जी जेती गया तेवो नाडचा माथी निकडी गया संकल्प जड पड़ियो, संकल्प परिपुर्ण थयो एटले वामन जीय विराट सुरूप धारण करियो छे विराट सुरूपे वामन भगवाने, वामन महराजे आथा जगतने व्यापीली दूँचे जगत माँ सर्व ठेकाने वामन भगवाननों सुरूप देखाये चे जगतनी बहार दस आंगल छे भगवान संक्राचारे एवो एनो अर्थ करियो छे के दस आंगली थी, दस आंगली वंदन करे छे ते भगवान वंदनीय चे, चिन्तनीय चे भगवानना एक चरणमा पुरो ब्रमलो कावी गयो अने त्रिजो पग मुक्वानी जग्या नथी रे ते वक्ते दैत्यों वामन जी साथे युद करवात यार थयाच तेमने बुमा बुम करी क्या बामणा अमारा धनीने छेतरेच मारो, मारो, बली राजा है कहिऊं, उम्हों प्रतिग्णा बद्ध चुँ, सांतर हो, में प्रतिग्णा आपी दिदी त्यारे वामन जी कहे छे, बली, ते संकल्पत त्राणपग प्रुथी नुदान करवानो कर्योज बोल, आत्रिजु पग्रुमार क्या मुकू, राजा तार वजन पार, बली राजा पन आज भगवान नुविराट रूप जोई गबराया पन राणी विंद्यावली विराट शोरूपने वंदन करेज आ सर्व तमारी क्रिया भूमीज आ सरीर उपर पन जीवनी सत्ता नथी, हक नथी ते संपती, संतती उपर क्या थी होई सरीर पन मारू नही, तो आ संपती मारी क्या थी होई गिताजी नू आरंब धर्म सब्द थी करयो छे, गिताजी ना पहला स्लोक नू पहलो सब्द धर्म छे, धर्म क्षेत्रे, कुरू क्षेत्रे, अने गिताजी नू छेलो सब्द मम छे, बेवचे मध्यमा गिताचे, मम एकले मारू, शु मारू, धर्म एज मारू, धर्म एकले सत सतकर्म, मारे आथे जेटलू सतकर्म थाए येटलू जो मारू, बाकी मारू शरीर पण मारू नथी, जीवना हाथे जेटलू सतकर्म थाईू होई तेटलू जो तेनी साथे आवेशे, दुरुत्रास्ट आ माराने आपार का एम बोली करेशे, दुरुट्राष्ट आ मारा ने आ पारका एम करे छे तेथी एना बधा मरे छे अने अर्जुन भगवान ने सरणे आवे छे तेथी ते बचे छे भगवान पोते एना सार्थी बने छे एने रक्षे छे एने दोरे छे મारू સું એનિ આપણને ખબર નથી એની જ્જ એનિ જ્જ જ્જ મારામારી છે મारू સું છે આમ જો મનુશ્ય શમઝે तो एना घरमा मारा मारी क्यारे पण थाए गे मारू माथी छूटे तो एने मारू सुचे ते जानवा मडे अने शुखी थाए जीव कोई दन संपती केस्तरी पुत्र ना मालिक नथी मात्रने मात्र सतकर्मनों जे मालिक छे माटे जेतला सतकर्म था एतला करो एना अथे येटलू सतकर्म करे येटलू जी एनू छे आ जीव कशानो मालिक नथी मालिक प्रभू छे अनि कईू पन छे सबका मालिक एक बधाना मालिक प्रभू छे जीव तो मात्र मुनिम छे आ सरीर उपर पन जीव नीश चत्ता नथी तो बिजा पदार्थ उपर तो कईरी ते शत्ता ओई शेके मालिक भगवान छे, छता जीव करे breeds आ मारू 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 कर्याज करें अड़ने जे मारू मारू करें तेने जे भगवान मारें थे तारू तारू करे खे तेने बगवान तारे खे विन्द्याज ली कहे खे विन्द्या वरी कहे खे प्रभु आग तमारी लीला तो ने कोई आपी शक्ये नहीं मारा पति अभिमां थी बोले खे तमने कोई मापी सके नहीं, तमने सुँ आपी सके, मारा पती अभीमान थी बोल्या चे के मेदान आपी उचे, पन तमने कोई दान आपी सके नहीं, कारण के आप जी सर्वश्योना मालिक छो, जे तमारू छे, ते तमने आपवानी चेस्टा करवी, ये पन एक मुर्खाई छे, पछी विंद्यावली पोताना पती देवने समझावे छे, क्या आप सरीर हजू बाकी छे, क्या आप सरीर पन भगवान नू दिदरू छे, ते मने आरपण करी दो, भगवान ने कहो के त्रीजो पग मारा माथा परपद्रावो, मस्तक बुद्धी प्रदान छे, बुद्धी गर्वनो नास थाए, तान दान ने मन भगवान ने अरपण करे, एना माथे भगवान चर्ण पद्रावे छे, अने एतले तो कईू छे? तन मन धन प्रभूना चरे नोमा, मारू तन मन धन प्रभूना चरे नोमा, तन मन धन प्रभूना चरे नोमा, मारू तन मन धन प्रभूना चरे नोमा, मारू तन मन धन प्रभूना चरे नोमा, तन मन धन, आजो भगवान ने समर्पित करवामा आवे, तो जीवन धन्य बनी जाये छे। भगवान ने कहो के त्रिजो पग मारा माथे पदरावे। मास्तक बुद्धी प्रदान से बुद्धी मां गर्वत दंब रहेलो छे। भगवान नो चरण माथे आवे, तो दंबनो नास थाए, गर्वनो नास थाए, तन, मन, धन ए भगवान ने अरपन करे। तेना माथे भगवान चरण पदरावे छे। मस्तक मां सुक्ष्मरीते काम रहेलो छे। परमात्मानाचारण अथ्वाहात आम्मस्तक उपर आवे तो कामनो सुक्ष्म कामनो पन नास्थायेची। एकले गोपियो स्री कृष्ण ने कहेचे अमारा मस्तक पर तमारो कर मुपोँ। गोपि एकले कोई अमुक वस्तु नहीं। पड़ इंद्रियो द्वारा भगुद रश्नु पान करे एने गोपि कहीचे। गोपि श्त्री नथी, गोपि पुरुष नथी, गोपि कोई एक काडे थाई एवुई नथी। ए सर्वत्र छे, सर्व काडेचे। माट ए गोपि भावतारन करी अने भगवान ने कहीँ। के मार मुवाईश्नाओं छे, समरपणनू रहस्य के समझेचे। ते कहेचे, हे प्रभु त्रिजो पस्तक, त्रिजो पग, हे प्रभु मारा मस्तक उपर आपनू त्रिजो पग उपदराओं। बली कहेचे, मने बोलता आवल्यू नहीं, हे परमात्मा क्षमा करों। अपना चर्णे, हुँ वंदन करों छे। एवामा बली राजाना पिता, मारा पउत्र, आ बली ने आपे इंद्रपद आपेनू, अने ते पाछू लैली दू, अने तेने संपति थी पन ब्रस्ट करयो, ते आपे एना उपर महान अनुग्रह करयो छे, एम हुमानू छे, दान अपनार मा पन, क्यारे अभिमान ना उजुए, ये वंदन करे छे, एप्रभून बंधन मा राखे छे, ये विश्वो मा वशु मात्रना मालीक छे, तेने दाना पवानी चेश्टा, एखोटू अभिमान चे, बली राजा, सरीर अरपन करे छे, सरीर अरपन करे, एटले अहंक पन, क्यार, हुँ पणू अभिवान अरपन करे छे, दान बंधनारो, ये दान अपनारो, ये शुदि दिन न बड़े, तो ते दान सफड्थतो न थि, आम जारे बली राजा मा दयनेता आवी, त्यारे परम,